The objective of this channel to help you how to trading, investing, and basis of chart patterns, or consult your financial advisor before taking any investment.
नमस्कार, welcome to your channel chart with trade. आपके स्क्रीन के सामने जो चार्ट ओपन हुआ है, ओपन है निफ्टी मेटल वर्सेस निफ्टी का ratio chart and time frame select हुआ है वीकली। राशियो चार्ट क्या है एंड आप राशियो चार्ट को कैसे यूज कर सकते हैं, चैनल में एक सेपरेट वीडियो है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एग्जैक्टली आप देख सकते हैं प्राइस यहाँ पे ईयर 2017 में टॉप क्रिएट किया था। उसके बाद देखिए प्राइस यहाँ पे कंस्ट्रक्शन किया था एक कप एंड हैंडल पैटर्न। ए हो गया कप, ए हो गया उसका हैंडल और नेकलाइन था ए ब्लू लाइन, और नेकलाइन को जैसे यहाँ पे breakout कर दिया था तो एक कप एंड हैंडल पैटर्न यहाँ पे एक्टिवेट हो गया था। देखिए जो कप एंड हैंडल पैटर्न है कि बुलिश chartpattern है एंड एग्जैक्टली देखिए प्राइस जिस टाइप का cup and handle pattern construction के साथ breakout किया है, breakout करके रिटेस्ट करके उसका इंपॉर्टेंट support के आसपास trading कर रहा है। प्रोबेबिलिटी हाई है कि अगर support को होल्ड कर लेता है यहाँ से आउट परफॉर्मेंस आ सकता है। जैसे कि हम मल्टीपल टाइम एनालिसिस किए कि प्राइस क्या कैरेक्टर है, अगर मल्टी ईयर का support के आसपास आ जाता है वो सबसे लो रिस्क जोन होता है। अगर आप देखेंगे ब्लैक लाइन के ऊपर फोकस कीजिएगा जो कि स्टार्ट हुआ था ईयर 2020 से। उसके बाद देखिए जब भी प्राइस इस ब्लैक लाइन को टेस्ट किया है हमेशा से डिमांड मिला है। तो एग्जैक्ट यहाँ पे देखिए मल्टी ईयर का support के आसपास राशियो चार्ट trading कर रहा है, तो राशियो चार्ट यहाँ से सिग्नल दे रहा है कि निफ्टी मेटल सेक्टर जो है यहाँ से निफ्टी को आउट परफॉर्म कर सकता है। अगर Nifty metal sector out perform करेगा तो उसका रिलेटेड स्टॉक भी आउट परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे कि टाटा स्टील वगैरह। अभी मैं आपको कंपेयर करके दिखाता हूँ निफ्टी मेटल वर्सेस निफ्टी 500 का ratio chart. First of all अभी हम चेक किए थे निफ्टी मेटल वर्सेस निफ्टी का राशियो चार्ट। अभी देखिए आपके स्क्रीन के सामने आ गया है निफ्टी मेटल वर्सेस निफ्टी 500 का राशियो चार्ट। और यहाँ पे मैं 200 वीक सिंपल मूविंग एवरेज को ऐड कर लेता हूँ। ये जो रेड लाइन चल रहा है 200 वीक एसएमए का, एग्जैक्टली प्राइस देखिए यहाँ पे उसका 200 वीक सिंपल मूविंग एवरेज के आसपास support ले रहा है और एक वेल डिफाइंड बाउंड्री के आसपास support ले रहा है। तो पोटेंशियल हाई कि दोनों राशियो चार्ट से सिग्नल मिल रहा है मेटल सेक्टर आने वाले टाइम में आउट परफॉर्म कर सकता है, इसलिए मेटल सेक्टर को आपके राडार में रखिएगा। अब हम चलते हैं मेटल मेटल सेक्टर का इंडेक्स के ऊपर। तो एक बार यहाँ पे मैं डेली चार्ट ओपन कर लेता हूँ। जैसे कि आपके स्क्रीन के सामने देखिए निफ्टी मेटल का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट ओपन किया हम, एंड जो रेड लाइन जा रहा है 200 का सिंपल मूविंग एवरेज, देखिए मेटल सेक्टर जो है उसका वेल डिफाइंड support को यहाँ पे टेस्ट किया। टेस्ट करने के साथ यहाँ पे प्राइस रेडी हो रहा है एक हायर हाई फॉर्मेशन के साथ। जैसे ही मेटल सेक्टर उसका प्रीवियस हाई को ब्रेक कर देगा तो मेटल सेक्टर में यहाँ पे एक नया अप ट्रेंड एस्टेब्लिश हो सकता है। उसी केस में प्रीवियस स्विंग लो बनेगा स्टॉप लॉस। देखिए अभी तक मेटल सेक्टर कन्फर्म नहीं किया है ट्रेंड, मेजर support के आसपास है, लेकिन ट्रेंड कंफर्मेशन तभी मिलेगा जब यहाँ पे प्रीवियस हाई को ब्रेक कर देगा। breakout करने के बाद यहाँ पे कंटिन्यूएशन ऑफ मूवमेंट आ सकता है एंड रिस्क को डिफाइन करने के लिए previous swing low act as a exit point. I hope कि आप डेटा स्ट्रक्चर को समझ पा रहे होंगे। अभी हम चलते हैं टाटा स्टील का प्राइस स्ट्रक्चर के ऊपर।
एंड यहाँ पे मैं टाइम फ्रेम सिलेक्ट कर लेता हूँ वीकली। अगर आप टाटा स्टील का स्ट्रक्चर देखेंगे, टाटा स्टील देखिए यहाँ पे उसका मल्टी ईयर का breakout ऑलरेडी कर चुका है। प्राइस ईयर 2007 में टॉप ट्रेड किया था एंड यहाँ पे मल्टी ईयर का कंसोलिडेशन किया था एंड फाइनली यहाँ पे मल्टी ईयर का कंसोलिडेशन के breakout के बाद अप ट्रेंड को एस्टेब्लिश किया है। एंड एग्जैक्ट देखिए प्राइस यहाँ पे कर्व्ड ट्रेंड लाइन को रेस्पेक्ट कर रहा है, जो कि स्टार्ट हुआ था ईयर 2020 से। ये ब्लू लाइन के ऊपर फोकस कीजिएगा। ईयर 2020 में बॉटम फॉर्मेशन किया था, उसके बाद देखिए जब भी यहाँ पे टाटा स्टील का प्राइस इस ब्लू लाइन को टेस्ट किया है हमेशा से डिमांड मिला है। एंड देखिए प्राइस यहाँ पे इस कर्व्ड ट्रेंड लाइन से मल्टीपल टाइम डिमांड मिला है। इसका मीनिंग है कि जो कर्व्ड ट्रेंड लाइन है ना, ये act as a important support line, multi year का support लाइन एंड मल्टी ईयर का मोमेंटम लाइन। जब तक स्टॉक का प्राइस इस कर्व्ड ट्रेंड लाइन को यहाँ पे वैलिड करता है, होल्ड करता है, तो यहाँ पे इस अप ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा। अगर डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे, डेली टाइम फ्रेम में प्राइस देखिए उसका इंपॉर्टेंट एंड मल्टी ईयर का कर्व्ड ट्रेंड लाइन के आसपास एक हायर हाई फॉर्मेशन क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है, उसके साथ 200 डे मूविंग एवरेज के आसपास जो कि रेड लाइन है। After a strong down trend price देखिए कोशिश कर रहा है एक हायर हाई फॉर्मेशन का। इंपॉर्टेंट है कि उसका मल्टी ईयर का support and 200 day simple moving average के आसपास। जैसे स्टॉक का प्राइस यहाँ पे उसका जो प्रीवियस हाई है ना, जो कि बन रहा है नियरली 157, 157 लेवल को breakout करने के बाद यहाँ पे प्राइस एक नया अप ट्रेंड एस्टेब्लिश कर सकता है एंड नेक्स्ट टारगेट बनेगा लाइफ हाई का। तो एक बार स्टॉक को आपका रडार में रखिएगा, एबव 157 यहाँ पे एक अप ट्रेंड एस्टेब्लिश हो सकता है। उसी केस में प्रीवियस स्विंग लो बनेगा स्टॉप लॉस, जो कि लेवल बन रहा है नियरली 147 के आसपास। आपका रिस्क को डिफाइन करने के लिए 147 के आसपास स्टॉप लॉस को प्लेस किया जा सकता है एंड एबव 157 यहाँ पे मोमेंटम आएगा। पहला टारगेट बनेगा लाइफ हाई का। लाइफ हाई को breakout करने के बाद सेकंड टारगेट के लिए यूज करेंगे फिबोनाची एक्सटेंशन को, क्योंकि लाइफ हाई के ऊपर कोई भी सप्लाई डिमांड लेवल अवेलेबल नहीं होता है। अगर यहाँ पे मैं फिबोनाची अपलोड कर दूंगा, जो सेकंड टारगेट बनेगा वो बनेगा 1.6 का फिबोनाची एक्सटेंशन लेवल, वो बन रहा है 210। तो आने वाले टाइम में स्टॉक का प्राइस 184 जो कि लाइफ हाई का लेवल है, इसी लेवल एंड 210 ये दोनों टारगेट को टेस्ट कर सकता है। उसी हिसाब से आपका रिस्क रिवार्ड एंड क्वांटिटी को मैनेज कीजिएगा। आई होप कि आप डिटेल्स एनालिसिस समझ पा रहे होंगे। कुछ डाउट है वीडियो नीचे कमेंट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.